Once again, good afternoon to all of you. In the previous class, we are discussing the chapter number two, that is sensitivity towards other. Clear है? And from today, we will going to discuss the chapter uh, topic living in quiet world. आज हम लोग चैप्टर नंबर टू का इस टॉपिक से स्टार्ट करेंगे living in living in quiet world. ठीक है? हम लोग सेंसिटिविटी टुवर्ड्स अदर चैप्टर पढ़ रहे थे पिछले क्लास में और उसी चैप्टर का आज हम लोग ये टॉपिक डिस्कस करेंगे लिविंग इन क्वाइट वर्ल्ड। इसको समझने के लिए आप ये समझ लीजिए कि आप सभी लोगों को मैंने म्यूट कर रखा है। आप सभी लोगों को मैंने क्या कर रखा है? म्यूट कर रखा है। म्यूट कर रखा है ना? अभी आप लोग कितना भी चिल्लाइएगा मेरे पास आवाज नहीं आएगा। समझ रहे हो बात को? अभी मैंने आप सभी लोगों को म्यूट कर रखा है, आप लोग कितना भी बोलिएगा कितना भी चिल्लाइएगा मेरे पास आवाज नहीं आएगा, ना ही ग्रुप में किसी को सुनाई देगा। सब लोग चुपचाप है। अभी अगर आपको बात करना है तो साइन लैंग्वेज यूज करना होगा। क्या लैंग्वेज यूज करना होगा? साइन लैंग्वेज। ठीक है, साइन लैंग्वेज यूज करके ही अभी आप बात कर सकते हैं, क्योंकि अभी आप कुछ बोलिएगा, बोल सकते हैं आप लोग, मगर बोलिएगा तो सुनाई नहीं देगा क्योंकि सब लोग म्यूटेड है। मगर ये तो हो गया कि एग्जाम्पल कि कैसे अगर आपको बोलने का मौका नहीं दिया जाएगा या आप नहीं बोल पाइएगा तो कैसे बात कीजिएगा। तो हम लोग इशारों में बात करेंगे। कैसे बात करेंगे? इशारों में, साइन लैंग्वेज का यूज करके बात करेंगे। क्वाइट वर्ल्ड का मतलब जहाँ पे पूरी दुनिया चुपचाप है, कुछ कोई नहीं बोल सकता। ठीक है, तो अब हम लोग, मैं आपको स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। स्क्रीन शेयर पे आपका बुक अवेलेबल रहेगा, बट आप अपने सामने ही बुक रखिएगा, जहाँ पे अंडरलाइन करने का होगा वहाँ अंडरलाइन करवाएंगे। ठीक है, देखिए यही चैप्टर था हम लोग का, हम लोग को यही चैप्टर पढ़ना है और इसी में हम लोग आज ये टॉपिक पढ़ेंगे, लिविंग इन क्वाइट वर्ल्ड। ठीक है, ये देखिए हम लोग को ये यहाँ से पढ़ना है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। यहाँ पे एक स्टोरी, एक छोटा सा स्टोरी दिया हुआ है अंजलि के बारे में। अंजलि वॉज बॉर्न डीफ, मतलब अंजलि का जब से जन्म हुआ था तब से वो बोल नहीं सकती। क्या नहीं कर सकती है? डीफ का मतलब बोल नहीं सकती। अंजलि जब से जन्म हुआ है उसका, जब से वो पैदा हुई है, मतलब बचपन से ही, जन्म लेते के साथ ही वो बोल नहीं सकती थी। She cannot hear the noise, वो किसी का आवाज भी नहीं सुन सकती है। The sounds, the sound और पीपल टॉकिंग, कोई भी अगर कुछ बोलेगा या कोई साउंड आएगा वो कुछ नहीं सुन सकती। मतलब यहाँ के, यहाँ पे एक तरह से आपका बोलना भी नहीं और ना ही सुनना, दोनों, दोनों का, दोनों प्रॉब्लम अंजलि के पास था। ठीक है, अंजलि ना तो सुन सकती थी ना बोल सकती थी। ठीक है, तो यहाँ डीफ का मतलब क्या हुआ? जो सुन नहीं सकता, जिसके पास सुनने का एबिलिटी नहीं हो। ठीक है, और वो बोल भी नहीं सकती थी, दोनों चीजें उसके पास।
इफ देखिए आगे देखिएगा, she does not know what is what it is like to hear but she knows what is like to be deaf. वो नहीं जानते थे कि वो क्या सुन, मतलब कैसे सुनेगी, क्या सुनेगी, मगर वो ये जानते थे कि उसको सुनने का, उसके सुनने का शक्ति उसके पास नहीं है। It is quite everywhere, everywhere, उसके लिए सारे चारों तरफ क्या था, एकदम सन्नाटा था। When she uses her hearing, hearing aid, देखिए सुनने के लिए एक मशीन आता है, सुनने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट आता है जिसको हियरिंग एड बोला जाता है। When she uses her hearing aid the vibration of the loud sound disturb her. अब देखिए वो जो मशीन है उसमें एक वाइब्रेशन भी होता है, साउंड भी होता है, तो उससे डिस्टर्बेंस भी बच्चों को होता है या किसी को भी होता है। जो हियरिंग एड का इस्तेमाल करेगा उसको वाइब्रेशन का डिस्टर्बेंस भी होगा। She quickly, quickly turns off her hearing aid. जैसे ही उसके वो हियरिंग एड अपने कानों में लगाती थी, वाइब्रेशन का आवाज़ जब उसको तेज सुनाई देता तुरंत उसको बंद कर देती थी, वो हियरिंग एड को बंद कर देते थे। क्लियर है? हियरिंग इम्पेयर्ड मतलब डीफ, हियरिंग इम्पेयर्ड चिल्ड्रन को डीफ चिल्ड्रन भी बोला जाता है। ऐसे, ऐसे बच्चे जो जिनके पास, अ, सुनने का शक्ति ना हो, हियरिंग इम्पेयर्ड चिल्ड्रन मतलब deaf children. Hearing impaired children are taught the sign language. Hearing impaired children को साइन लैंग्वेज के आधार पर, अ, इशारों में, इशारों में आप बोलकर बता सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। It is an organise system. ये साइन लैंग्वेज जो होता है एक ऑर्गेनाइज सिस्टम होता है, ठीक है, मतलब एक पहले से फिक्स है, इसमें सारे रूल्स एंड रेगुलेशन फिक्स हैं, उसको आप यूज करके आप साइन लैंग्वेज का यूज करेंगे और डीफ, डीफ पीपल से या डीफ चिल्ड्रन से बात कर पाएँगे। देखिए यहाँ पे आपको राइट साइड में बहुत सारे साइन भी दिए हुए हैं, ए कैसे बोलते हैं, बी कैसे बोलते हैं, सी कैसे बोलते हैं, सामने पिक्चर में देख रहे हैं आप लोग, ये सब आपको साइन लैंग्वेज जो कि एक ऑर्गेनाइज सिस्टम है, यही सब आपको इस तरह से यूज करना है। तो आप ये सारे लेटर के लेटर को डिफाइन कर सकते हैं, बता सकते हैं सामने वाले को जो सुन नहीं सकता है, जो इंसान, जो बच्चा सुन नहीं सकता उसके सामने ये सब साइन लैंग्वेज यूज करके आप ए बी सी डी बता सकते हैं उसको, ठीक है। It is an organise system, ये पूरा एक ऑर्गेनाइज सिस्टम है, मतलब एक सेटल्ड सिस्टम है, एक पूरी तरह से, अ, उसको कह, कह सकते हैं संगठित किया हुआ सिस्टम है। इसमें सिर्फ हम जेस्चर, हम जेस्चर या माइम, इशारों में हम बात करते हैं। इसमें हम क्या पोज, अपने एक्सप्रेशन देकर, मतलब एक एक्सप्रेशन अलग-अलग फेस का एक्सप्रेशन देकर सिर्फ हम इसमें बताते हैं, या कोई इशारे करके हम इसको बताएँगे। जैसे यहाँ पे देखिए ए का दिया हुआ है, ए ऐसे करके बताया हुआ है ना, ए कैसे बताया हुआ है, ऐसे ऐसे करके ए बताया हुआ है, ऐसे करके बी बताया हुआ है, ठीक है, ऐसे करके सी बताया हुआ है, ऐसे करके डी, देखिए यहाँ पे है आपका ऐसे करके डी बताया हुआ है, इस, इस तरह से देखिए ऐसे करके डी बताया हुआ है। तो ये सब आपको इशारों इशारों में आपको बात करना है तो जेस्चर और माइम यूज करके आप डीफ बच्चों से या डीफ पीपल से बात कर सकते हैं। इसमें हम बोलते नहीं हैं। जब जहाँ, जब हम लोग क्वाइट वर्ल्ड में बात कर रहे हैं, क्वाइट वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, ऐसी जगह हम लोग गए हुए हैं जहाँ कोई लोग सुन नहीं सकता, तो वहाँ हमें सिर्फ जेस्चर्स और माइम को यूज करके इशारों में हमें बात करना होगा। It is common among people who do not speak a common language और among people who are unable to speak और हियर. देखिए ऐ-, ऐसा ही एक और प्रॉब्लम कहाँ पे होता है, it is common among people who do not speak. जब, अ, जब आप कहीं ऐसे जगह जाएँगे जहाँ पे आपको देख, आप देखने को मिलेगा कि वहाँ कोई कॉमन लैंग्वेज लोग नहीं बोल पा रहे हैं या लोग सुनने में अनेबल है, या तो ऐसे जगह आप जहाँ जाएँगे जहाँ आपका लैंग्वेज सामने वाला ना जानता हो ना बोलता हो, तो वहाँ भी आपको इशारों में ही बात करना पड़ेगा। नहीं तो दूसरा है जहाँ ऐसी दुनिया में ऐसे जगह आप जाएँगे जहाँ कोई सुन नहीं सकता है, वहाँ भी आपको इशारों में ही बात करना होगा। ठीक है। The diagram shows the hand movement. ये जो राइट साइड में डायग्राम दिया हुआ है, ये हैंड मूवमेंट के आधार पर अल्फाबेटिक अल्फाबेट्स को आपको बताने का ये एक ऑर्गेनाइज सिस्टम है। The diagram shows the hand movement use in finger spelling और साइन लैंग्वेज। फिंगर को, हैंड में फिंगर को, हैंड में भी सिर्फ फिंगर को यूज करके हम अलग-अलग अल्फाबेटिक अल्फाबेट्स के बारे में लोग, लोगों से डिस्कस, लोगों को बता सकते हैं। क्लियर है? Each movement symbolises a letter of alphabet. जितने भी देख रहे हैं सारे जो सिंबल हैं, ये सारे जो सिंबल आपके सामने हैं, ये सारे सिंबल कोई ना कोई अल्फाबेट को क्या कर रहा है, सिंबलाइज कर रहा है। देखिए सब सिंबल, सब, सब देखिए सब उंगलियों से हो रहा है, सब कि, सब किससे यूज हो रहा है, फिंगर का इस्तेमाल करके, हाथ के फिंगर्स का इस्तेमाल करके, हाथ के फिंगर का इस्तेमाल करके आप अलग-अलग अल्फाबेट्स को या अलग-अलग लेटर्स को सिंबलाइज कर सकते हैं। They are used together with gesture for specific word और ideas which enable a hearing impaired person to converse with other. और जब ये सारे इनको आप मिक्सअप कीजिएगा, ये जो अलग-अलग साइन हैं अलग-अलग अल्फाबेट के लिए, जब आप इनको मिक्सअप कीजिएगा तो आप किसी भी ऐसे बच्चे को जिन, जिसको सुनने में प्रॉब्लम है उसके सामने आप वर्ड्स बनाकर बता सकते हैं। जैसे एक वर्ड होता है, वर्ड तो बड़ा होता है, वर्ड में कई सारे लेटर होते हैं, वर्ड में कई सारे अल्फाबेट होते हैं, तो एक पूरे वर्ड को बताने के लिए आपको different different alphabetical symbol use करना पड़ेगा, ताकि सामने वाले को आप जो कहना चाहते हैं पूरी तरह से बता। सामने वाले को एबीसी तो खाली बताना नहीं होता, सामने वाले को सिर्फ ये नहीं ना बताना कि ए बी सी, ऐसे तो सिर्फ नहीं बताना होता है। क्लियर है? ठीक है, साम।
सामने वाले को क्या कहना है, जब आपको वर्ड बताना पड़ेगा तो सारे सिंबल्स को आपको इस्तेमाल करना होगा टुगेदर करके, एक साथ मिक्सअप करके। In earlier time most people believe that hearing impaired people were incapable of learning a language और बीइंग एजुकेटेड इन एनी वे। पहले के समय में लोगों का ये मानना था, पहले के समय में लोगों का ये मानना था कि जो लोग सुन नहीं सकते हैं, जो लोग सुन नहीं सकते हैं वो किसी भी तरह का कोई लर्निंग नहीं कर सकते हैं, उनको किसी भी तरह से पढ़ाया नहीं जा सकता। ये पहले के लोगों का मानना था। पहले अर्लियर टाइम्स में लोग, लोगों का ये मानना था कि जो लोग सुन नहीं सकते हैं, जो लोग डीफ पीपल हैं, उनको वो इनकेपेबल हैं, वो मतलब उनको इनकेपेबल ऑफ लर्निंग का मतलब वो सीखने में सक्षम नहीं है ये, और उनको किसी भी तरह से पढ़ाया नहीं जा सकता। ये अर्ली, अर्ली पीपल का अर्लियर टाइम, अर्लियर टाइम में ये मानना था। बट देखिए, बट पेड्रो डे पॉन्स, ये नाम है एक, यहाँ पे देखिएगा, ध्यान से समझिएगा इसमें क्या कह रहा है। But, but Pedro de Pons, a Spanish monk, became the first teacher to teach such student. एक ये, ये थे, एक मॉन्क थे, ये स्पेनिश मॉन्क थे। इन्होंने सबसे पहली बार, सबसे पहली बार साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल करके, साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल करके क्या किया उन्होंने, अ, जो डीफ पर्सन थे उनको पढ़ाना चालू किया। In 1620 Juan Pablo Bonet, another Spanish, wrote the first book for educating them. 1620 में जुआन पाउलो बोनेट एक और स्पेनिश, स्पेन के रहने वाले पर्सन थे, इन्होंने एक किताब लिखी जिसमें साइन लैंग्वेज के बारे में या डीफ पीपल को कैसे पढ़ाया जाए वो इन्होंने डिटेल दिया। The book contain a manual alphabet similar to the one use today. और ये जो एक मिनट वेट कीजिएगा, ठीक है, देखिए क्या कह रहा है कि इन 1620 जुआन पाउलो बोनेट एक स्पेनिश पर्सन थे, स्पेन के रहने वाले थे, उन्होंने पहली किताब लिखी जिसमें उन्होंने डिटेल दिया कैसे हम लोग डीफ पीपल को पढ़ा सकते हैं, उनको उनके साथ गेट, गेट टुगेदर हो सकते हैं, बातें कर सकते हैं। The book contain a manual alphabet similar to the one use today. और ये जो बुक में, ये जो बुक उन्होंने लिखा उस बुक में अल्फाबेटिकल ऑर्डर जो आज भी यूज किया जाता है साइन लैंग्वेज के थ्रू, उसको उन्होंने उसमें मेंशन किया है। क्लियर है? यहाँ पे डू यू नो देखिएगा, deaf people are also train to make sound and read the lip movement so that they can communicate with other. जो डीफ पीपल होते हैं, जो लोग सुन नहीं सकते हैं, उनको ट्रेनिंग दिया जाता है।
जो पर्सन सुन नहीं सकता उनको ट्रेनिंग दिया जाता है किस चीज़ का, कि वो लोग अलग अलग तरह के आवाज़ों, आवाज़ को निकाल सकें। इसके अलावा लोगों के लिप को पढ़ सकें। लिप का मतलब होंठ को लोगों के पढ़ सके। जैसे आपका लिप का मूवमेंट होगा, उस मूवमेंट के आधार पर ही जो डीफ पीपल होंगे वो समझ जाएँगे कि सामने वाला पर्सन उनको क्या कहना चाह रहा है। क्लियर है? इस तरह से डीफ पीपल के साथ हम लोग बात कर सकते हैं। अब आ जाता है next topic, living in a dark world. अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है living in dark world. Living in dark world, ये नेक्स्ट टॉपिक है हम लोग का, लिविंग इन डार्क वर्ल्ड। इसके पहले वाले में क्वाइट वर्ल्ड में हमने बात किया डीफ पीपल के बारे में, और डार्क वर्ल्ड में हम लोग बात करेंगे ब्लाइंड पीपल के बारे में। किसके बारे में? ब्लाइंड पीपल के बारे में, जो लोग देख नहीं सकते हैं। क्लियर है? डीप डीफ वर्ल्ड में जब हम लोग बात कर रहे थे, इसके पहले क्वाइट वर्ल्ड का जब हम लोग बात कर रहे थे तो डीफ पीपल के बारे में बात कर रहे थे। क्वाइट वर्ल्ड में किसके बारे में बात कर रहे थे? डीफ पीपल, जो लोग सुन नहीं सकते हैं। और डार्क वर्ल्ड में हम लोग ब्लाइंड पीपल के बारे में बात करेंगे, जो लोग देख नहीं सकते हैं। ठीक है, अब इन ये जो देख नहीं सकते वो बोल तो सकते हैं मगर देख नहीं सकते। अब यहाँ देखिए क्या है, The visually impaired blind people learn to use the, their sense of touch to feel and anticipate. जो डीफ पीपल होते हैं वो लोग छू कर, जैसे आँखें बंद कीजिएगा आप, छू के वे लोग पता लगा लेते हैं कि क्या चीज़ लिखा हुआ है, क्या चीज़ उनको कम्युनिकेट किया जा रहा है, क्या चीज़ बताने का कोशिश किया जा रहा है, और उसी को एंटिसिपेट करते हैं, फिर उसी को वो अपने इन मतलब फॉलो करते हैं, उसी को इनेबल मतलब फिर उस जिस चीज़ के बारे में उनको टच करके फील करके बताया गया है उसको वो फिर इम्प्लीमेंट करते हैं। They read book, जो ब्लाइंड पीपल होते हैं उन लोग किताबें भी पढ़ सकते हैं, डेटा डिफरेंट फ्रॉम our, मगर जो हमारी किताबें होती हैं और उनकी किताबें में फ़र्क होता है, हमारी किताबों में और उनकी किताबों में फ़र्क होता है। The pages of their books are thick and have rows of raised dot. उनके जो ये जो ब्लाइंड पीपल के लिए जो बुक बनता है उसका पेज काफ़ी मोटा होता है और उसके ऊपर डॉट्स होते हैं, मतलब वो डॉट्स को छू के पता करके पता कर लेते हैं कि क्या चीज़ लिखा हुआ। हमारे में तो आप अगर पेपर पे हाथ चलाइएगा तो आपको डॉट नहीं मिलेगा, रफ आपको प्लेन सरफेस मिलेगा। तो वहाँ पे जो ब्लाइंड पीपल होते हैं, ब्लाइंड पीपल के लिए जो बुक होता है उसमें डॉट डॉट्स को यूज़ किया जाता है कि छू के महसूस किया जा सके और ये पता किया जा सके कि क्या लिखा हुआ है या क्या बताया जा रहा है। These book are written by written in Braille.
ये ये बुक किसके द्वारा लिखा गया था? ब्रेल के द्वारा। ब्रेल एक पर, पर्सन थे, उनके द्वारा ये ये बुक लिखा गया था। They touch this this dot and recognise the written word. ये बुक में आप डॉट्स को छू कर डॉट्स को छू कर आप वर्ड्स को पता कर सकते हैं, पहचान सकते हैं कि क्या वर्ड लिखा हुआ है। Thus they read by running their finger on them. और फिर वही फिंगर को आप जैसे जैसे आगे बढ़ाते जाइएगा तो सारे वर्ड को आप पढ़ पाएंगे कि क्या वर्ड मेंशन है, क्या वर्ड लिखा हुआ है। यहाँ do you know देखिएगा, ये यही वो पर्सन है जिन्होंने ये बुक बुक बनाया था सबसे, लुइस ब्रेल, इनका नाम था लुइस ब्रेल। यही वो पर्सन है जिन्होंने क्या किया था, वो किताब बनाया था जिसमें कि उन्होंने ब्लाइंड पीपल को कैसे पढ़ाया जा सके, वो एक इनका इन्वेंशन था। देखिए यहाँ पर do do you know में क्या रहा है, Braille was invented by Louis Braille. जो ब्रेल किताब थी वो किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था? लुइस ब्रेल के। इन्हीं का जो टाइटल है, देखिए लुइस ब्रेल का जो टाइटल है, यही किताब, यही टाइटल को किताब के नाम के लिए भी यूज किया गया था। लुइस ब्रेल का जो टाइटल है, सरनेम जो है, जिसको हम आप लोग सरनेम पढ़े होंगे, जो लुइस ब्रेल का सरनेम है, ये सरनेम है, इसी को किताब के नाम, किताब को आइडेंटिफाई करने के लिए भी इन्हीं का सरनेम ही यूज किया गया था। अब लुइस ब्रेल के साथ एक एक्सीडेंट हुआ था। In an accident he lost his eyesight. Louis Braille एक एक्सीडेंट में एक्सीडेंट में उनकी आंखें चली गई थी, उनकी आंखें खराब हो गई थी। He had great interest in reading which persuaded him to find the way of reading and writing. उनको पढ़ने का बहुत शौक था, लुइस ब्रेल को पढ़ने का बहुत शौक था। इसी कारण से, शौक होने के कारण ही उन्होंने एक तरीका ढूंढा, उन्होंने रास्ता ढूंढा जिससे कि वो पढ़ भी सकें और लिख भी सकें। Finally he introduce a way to read and write. और उन्होंने मेहनत कर करके कर करके एक रास्ता ढूंढ लिया जिससे कि वो लिख भी सकते थे और पढ़ भी सकते थे। By touching the raised dot, by touching the raised dot on paper. रास्ता क्या ढूंढा उन्होंने कि पेपर पे कुछ डॉट्स बने हुए होंगे, उन डॉट को टच करके, उन डॉट को क्या करके टच करके आप वर्ड्स को, अलग अलग वर्ड्स को पढ़ सकते हैं, महसूस कर सकते हैं कि क्या वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है। This script was name Braille in his honour. और इनके सम्मान में, लुइस ब्रेल के सम्मान में इस स्क्रिप्ट का, जिस स्क्रिप्ट से डी आपको ब्लाइंड पीपल को पढ़ाया जाता है, उस स्क्रिप्ट का नाम ही रख दिया ब्रेल स्क्रिप्ट। ठीक है, इनके सम्मान में, लुइस ब्रेल के सम्मान में उस किताब का नाम या उस स्क्रिप्ट का नाम, स्क्रिप्ट का मतलब होता है जो आपका जो लैंग्वेज है, जिस लैंग्वेज में मतलब जिस लिपि में पढ़ाया जा रहा है, उस लिपि का नाम ही रख दिया ब्रेल स्क्रिप्ट, ब्रेल लिपि। ठीक है, इनके सम्मान में, किसके सम्मान में? लुइस ब्रेल के सम्मान में। अब आगे देखिए क्या कह रहा है, The hearing impaired और the visually impaired children deserve our understanding and not pity. ये जो ऐसे लोग जो लोग सुन नहीं सकते हैं या देख नहीं सकते हैं, इन्हें ये भी डिजर्व करते हैं हमारी समझ, मतलब हमें इनको समझना, इन, इनसे अलग होके नहीं रहना चाहिए, हमें भी इनको समझना होगा और इन, इनके साथ हमें अपना टाइम देना होगा ताकि ये भी नॉर्मल लाइफ जी पाएँ। They do not have the ability to hear with their ear और सी विद their आई। ये जो हियरिंग इम्पेयर्ड, हियरिंग इम्पेयर्ड लोग जो होते हैं या विजुअली इम्पेयर्ड लोग जो होते हैं, ना तो ये हियरिंग इम्पेयर्ड सुन नहीं सकता है और विजुअली इम्पेयर्ड देख नहीं सकता है। इनके पास ये एक एबिलिटी नहीं है। उन एस, ए, जो हियरिंग इम्पेयर्ड लोग हैं उनके पास सुनने का एबिलिटी नहीं है और जो विजुअली इम्पेयर्ड लोग हैं उनके पास देखने का एबिलिटी नहीं होता। But they can be guided to move around on their own like other people. मगर अगर अच्छे तरह से इनको गाइडेंस मिले, अच्छे तरह से इनको अंडरस्टैंडिंग दिया जाए, तो ये लोग भी बाकी लोगों की तरह एक जगह से दूसरे जगह मूव कर सकते हैं, बाकी लोगों की तरह नॉर्मल, नॉर्मली वे में ये लोग भी समझ सकते हैं, ये लोग भी पढ़ सकते हैं, ये लोग भी नॉलेज गेन कर सकते हैं। They can study and work hard at different occupation profession. और जब इनको सही ढंग से लर्निंग करवाया जाएगा तो ये भी अलग-अलग, अ, स्टडी, अपने आप को अलग-अलग काम में, अलग-अलग स्टडी में इन्वॉल्व कर सकते हैं। कोई भी काम फिर इनसे आप करवा सकते हैं अगर इनको सही ढंग से लर्निंग, सही ढंग से इनको टीचिंग दिया जाएगा तो। They can prove to be useful member of society. और अच्छे लर्निंग के आधार पर ऐसे लोग अपने आप को समाज में एक यूजफुल मेंबर की तरह सो या प्रूव कर सकते हैं। क्लियर है? If they are given proper facility, opportunity and guidance. अगर ऐसे लोगों को प्रॉपर फैसिलिटी दिया जाए, प्रॉपर अपॉर्चुनिटी दिया जाए, प्रॉपर गाइडेंस दिया जाए, तो हियरिंग इम्पेयर्ड पर्सन या विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन जो हैं वो अपने आप को सोसाइटी में एक यूजफुल मेंबर की तरह प्रूव कर सकते हैं। मतलब आप एक, आप में एबिलिटी है, आप एक एसेट हैं समाज के लिए, ऐसा आप प्रूव कर सकते हैं। We must give them respect. हमें ऐसे लोगों को हमेशा रिस्पेक्ट देना चाहिए। नेवर बी अफ्रेड, हमें इनसे नफरत नहीं करना चाहिए। Never be afraid to ask if they need any help. अगर वो ऐसे लोग जो विजुअली इम्पेयर्ड हैं या हियरिंग इम्पेयर्ड हैं, अगर ये आपसे हेल्प मांगे तो आपको इनसे नफरत नहीं करना, आपको इनसे अपने आप को दूर नहीं करना है, आपको इनको रिस्पेक्ट देना है और ताकि ये अपना नॉर्मल लाइफ जी सकें और अपने आप को इस सोसाइटी का इम्पोर्टेंट हिस्सा मान सकें। अब देखिए कुछ पॉइंट है यहाँ पे, how to develop sensitivity towards other. आप दूसरों के प्रति सेंसिटिविटी कैसे डेवलप कर सकते हैं, कौन-कौन से पॉइंट है जिसको फॉलो करके हम अपने अंदर दूसरों के प्रति सेंसिटिविटी डेवलप कर सकते हैं। पहला पॉइंट है respect the elders. Sensitivity, sensitivity का मतलब क्या था? आपके अंदर एक फीलिंग, एक भावना, एक रिस्पेक्ट, एक थिंकिंग आनी चाहिए। तो कैसे आएगा, आपके अंदर कैसे एक थिंकिंग डेवलप होगा, इसके लिए हमें ये आठ पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है, ये आठ पॉइंट को हमें फॉलो करना होगा। पहला पॉइंट है रिस्पेक्ट द एल्डर, अपने से बड़ों का हमेशा रिस्पेक्ट कीजिए। अगर आप अपने से बड़ों का रिस्पेक्ट करेंगे तो आप में एक सेंसिटिविटी डेवलप होगा, आप में एक थिंकिंग डेवलप होगा, आप में एक फीलिंग डेवलप होगा कि हमें बड़ों का हमेशा रिस्पेक्ट करना चाहिए। आगे देखिए, do not make unkind remark about anyone physical appearance like children wearing braces, special shoes, spectacles etcetera. कोई भी स्पेशल चिल्ड्रन अगर होगा, कोई भी स्पेशल पर्सन होगा, स्पेशल मतलब स्पेशल जो जिनके पास किसी न कि, किसी, किसी तरह की कोई इनेबिलिटी है, जो किसी चीज में एबल नहीं है, उनके लिए आपको कभी भी क्या करना चाहिए, अनकाइंड रिमार्क नहीं देना चाहिए। मतलब ऐसे रिमार्क जो कि एक्सेप्टेबल नहीं हो, वैसे रिमार्क आपको नहीं देना चाहिए। जैसे मान के चलिए आपके बगल में कोई इम्पे-, आपको हियरिंग इम्पेयर्ड बच्चा बैठा है, तो उसको आपको निगेटिव रिमार्क्स, निगेटिव बातें नहीं कर, कहना है, ना ही बोलना है। Do not make negative remark about anyone, religion, caste, language. और किसी, किसी भी पर्सन के उसके धर्म से रिलेटेड, उसके जाति से रिलेटेड, उसके भाषा से रिलेटेड भी निगेटिव रिमार्क नहीं देना है। Talk politely to younger children, और अपने से छोटों के साथ आपको पोलाइटली बात करना है, प्यार से बात करना है, ओल्डर पीपल के साथ भी और एवरीवन के साथ, स्पेशली द सर्वेंट। कोई भी पर्सन हो, चाहे छोटा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, या इवन आपके घर का अगर सर्वेंट भी है, तो सबके साथ आपको क्या करना है, पोलाइटली बात करना है, ठीक है, और सबको रिस्पेक्ट करना है। Try to participate in different activity, और आपको अलग-अलग एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने का भी कोशिश करना चाहिए। Participation is more important than winning. देखिए, आप लोग से बोला जाता है कि कौन-कौन स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करेंगे, कौन-कौन स्टेज पे जाके, अ, कुछ बोलना है, प्लेज बोलना है, थॉट बोलना है, तो कौन-कौन जाना चाहेंगे स्टेज पे, तो आप लोग पीछे भागते हैं, आप लोग डरते हैं, आप लोग हेजिटेट करते हैं। लेकिन जब तक आप पार्टिसिपेट नहीं कीजिएगा तब तक हेजिटेशन खत्म नहीं होगा, और पार्टिसिपेट करते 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 आपके अंदर हेजिटेशन जो मौजूद है वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। Have sympathy for the poor, those suffering from any disease. आपको सिंपैथी भी रखना होगा, आपको लगाव भी रखना होगा, ठीक है। आपको लगाव भी रखना होगा किससे? गरीबों के साथ, या ऐसे लोग जो किसी न किसी डिजीज से सफर कर रहे हैं। आपको अपने आप को गरीबों से दूर नहीं रखना चाहिए, अपने आप को उन लोग से दूर भी नहीं रखना चाहिए जो किसी डिजीज से सफर कर रहे हैं। वेट कीजिएगा आयुष, दो मिनट ये खत्म करने दो, फिर आपका क्वेश्चन का जवाब देंगे। Share the household chore, और घर के जो काम हैं वो घर में घर में जो भी काम होता है उसको मिलजुल कर करना चाहिए। ये नहीं कि अगर आपके दीदी को या भैया को या आपके कोई भी भाई बहन को या आपके मम्मी पापा कोई काम कर रहे हैं तो उसमें आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। अगर मिलजुल के काम कीजिएगा तो घर के काम भी आसानी से हो सकते हैं, ठीक है। कभी मान के चलिए अगर डेकोरेट करना है घर को, तो डेकोरेट करने में आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपसे थोड़ी ना कोई बोलेगा कि जाके किचन में बर्तन धो, मगर आप चाहें आप थोड़ा बहुत हेल्प कर सकते हैं। अगर आपने खाना खाया है, चाहे आपने ब्रेकफास्ट लिया हो, लंच लिया हो, डिनर लिया हो, एटलीस्ट आप अपना प्लेट को उठाकर किचन तक रख तो सकते हैं, इतना तो आप कर सकते हैं। इससे भी बहुत हद तक काम शेयर हो जाता है। लर्न अबाउट मेडिटेशन, हमें मेडिटेशन करना सीखना चाहिए, हमें मेडिटेशन योगा करना सीखना चाहिए, ताकि हम लोग it develop an ability to handle stress. अगर आप मेडिटेशन कीजिएगा, ठीक है, आप योग कीजिएगा, तो आप किसी भी तरह के स्ट्रेस को हैंडल कर सकते हैं। कोई अगर स्ट्रेस रहेगा आपके ऊपर, कोई स्ट्रेस आपके अंदर रहेगा, तो उसको आप आसानी से आप स्ट्रेस को आसानी से हैंडल कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब आगे देखिए क्या लिखा हुआ, good citizens are after all made at home. Good citizen are after all made at home. घर से ही आप अच्छे इंसान बन सकते हैं, घर में ही वो सारी क्वालिटी आप सीख के आप अच्छे इंसान बन सकते हैं। पहले इंसान घर पे सीखता है, घर से सीखने के बाद जब बाहर आता है तो बाहर की दुनिया में भी सीखता है, बाहर जब लोगों से गेट टुगेदर होता है वहाँ भी सीखता है। आपकी लर्निंग घर से शुरू हो जाती है और अंतिम समय तक लर्निंग चलता रहता है। क्लियर है? लर्निंग का कभी कोई एंड नहीं है, लिमिटेशन नहीं है, ठीक है। आप घर से सीख सकते हैं। आप कौन हैंड रेस कर रहा था? हैंड रेस करो दोबारा से। आयुष हैंड रेस करो। किसी को प्रॉब्लम है तो हैंड रेस कीजिए। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात है कि आप लोग का जो मीटिंग आईडी है, जूम मीटिंग में जो आपका प्रोफाइल आईडी है, उसमें अपना नाम लिखिए। आज एक बच्चा ओके करके ज्वाइन किया हुआ था, तो वैसे ऐसे अगर आप अपना प्रोफाइल अपने नाम से नहीं चला पाएंगे, चलाएंगे तो आपको दिक्कत होगा क्लास ज्वाइन करने में, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, कोई प्रॉब्लम है तो बताइए। इससे जो टॉपिक जो टॉपिक हमने हैंड रेज कीजिए ताकि हम उसको अनम्यूट करें और आपके प्रॉब्लम के बारे में डिस्कशन कर पाएं, ठीक है।
बोले किसी को कोई प्रॉब्लम है तो। मैंने शेयरिंग हटा दिया है, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताइए। कोई।